बाडमेर जिले की नवन्यूक्त जिला कलेक्टर आईएस टीना डावी ने कारेभार संभालने के दूसरे दिन आज अधिकारियों के साथ बैठक की इसके बाद वो शहर के कई इलाकों में पहुँची और आउचक निरिक्षन किया निरिक्षन के दौरान जिला कलेक्टर टीना डावी ने सफाय व्यवस्था सुधार ने और शतिग्रस्त सडकों को जल्द ठीक करवाने के निर्देश दिये रसल एक दिन पहले ही आईएस टीना डावी ने बाडवेर जिला कलेक्टर के रूप में ज्वैन किया तो उन्होंने करीब आधे घंटे तक पत्रकारों से चर्चा कर शहर और पूरे जिले की मूलभूत समस्याओं के बारे में जाना रवीबार को छुट्टी के दिन अचानक जिला कलेक्टर प्रसासनिक अमले के साथ निरिक्षन पर निकली और वैस्तत्तम इलागों और चौराहों का निरिक्षन किया जिला कलेक्टर टीना डावी ने सरकिट हाउस से निकल कर सिंधरी चौराहा, चोटन चौराहा, बी एंसी सरकल, अहिंसा चौक, स्टेशन रोड, जोधपुर रोड सहित कई जगों का निरिक्षण किया इस दोरान जिला कलेक्टर ने नगर परिशद आयोक्त विजय प्रताप सिंग को बार्मेर शहर में सफाय व्यवस्था सुधारने के निर्देश दिये, उन्होंने एनचे आई और सार्वजनिक निर्मान विभाग के अधिकारियों को बारिश से छतिगरस्त, सडकों को जल्द से जल्द ठीक करवाने के निर्देश भी दिये, निर्देशन से लोटते समय जिला कलेक्टर टीना डावी ने भी अपनी गाड़ी साइड में खड़ी कर एम्बुलेंस को रास्ता दिया, इस दोरान उनके साथ अतिरिक्त जिला कलेक्टर राजेंदर सिंग चांदावत, सार्वजनिक निर्मान विभाग अभियंता, सूरा राम चोधरी, विकास अधिकारी, बार्मेर, ग्रामीन, अतुल सोलंकी, पुलिस उपाधिक्षक, रमेश कुमार शर्मा सहित अन्य विभा अधिकारी मौजूद रहें, राजस्थान तक के लिए बार्मेर चे, दिनेश बोहराक रिपोर्ट